कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज है संडे, संडे मॉर्निंग और मार्केट के क्या हाल चल रहे हैं, है ना। वीकेंड्स का टाइम चल रहा है। अगर आप कल से ही मार्केट को नोटिस कर रहे होंगे तो bitcoin में ज़्यादा कुछ हो नहीं रहा है। जो हम लेवल्स देख रहे हैं पिछले 24 घंटे से, कल से bitcoin टिका हुआ है सत्ताईस हज़ार चार सौ पाँच सौ की रेंज में, है ना। अगर आप देखो ये एक डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है bitcoin का, और यहाँ पे अगर हम कल की कैंडल देखें कुछ भी नहीं हुआ है, है ना। अगर आप यहाँ पे देखोगे, और ये भी कैंडल में कुछ नहीं हुआ है, मतलब आज की जो कैंडल है वो भी टिकी हुई है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ के लेवल पे। Twenty eight thousand nine hundred dollars का यहाँ पे bitcoin ने ऑलरेडी हाई लगा रखा है। उन्नीस हज़ार पाँच सौ से हम आए हैं अट्ठाईस हज़ार नौ सौ तक। वीकली क्लोजिंग का भी टाइम है, कुछ ही घंटे हैं यहाँ पे जो है, मतलब जो है कल मॉर्निंग में वीकली क्लोजिंग भी हो जाएगी। और वीकली क्लोजिंग bitcoin कहाँ करता है ये भी देखना बहुत ज़रूरी है। तो अगर हम वीकली चार्ट के ऊपर चलें तो मतलब कल से हो रहा है नया वीक स्टार्ट, नया वीक स्टार्ट हो रहा है, मतलब नई वीक की नई कैंडल, है ना। और अगर आप देखो यहाँ पे bitcoin में इस वीक जो है, यहाँ अगर मैं इस वीक की कैंडल की बात करता हूँ तो इस वीक हमने जो देखा है bitcoin के अंदर, अगर आप यहाँ पे देखोगे bitcoin ने हाई लगाया अट्ठाईस हज़ार नौ सौ का और लो लेवल है छब्बीस हज़ार छः सौ का, है ना। अभी हमने दो दिन पहले छब्बीस हज़ार छः सौ भी देखा। तो bitcoin की जो वीकली कैंडल रही है अभी तक फ़िलहाल वो छब्बीस हज़ार छः सौ के लो तक रही है और अट्ठाईस हज़ार नौ सौ के यहाँ पे हाई तक रही है। तो ये लेवल रहे हैं इस वीकली कैंडल के। अभी अभी यहाँ पे टाइम है वीकली क्लोजिंग को, तो बाजी कभी भी पलट सकती है, है ना। तो फिर से bitcoin हो सकता है कि अट्ठाईस हज़ार पे क्लोजिंग हमको दे दे, और अगर वीकली क्लोजिंग अट्ठाईस हज़ार तीन सौ चार सौ और भी अच्छी देता है bitcoin, तो फिर नेक्स्ट वीक डेफिनेटली हम जाने वाले हैं जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं और ऊपर, है ना। बत्तीस हज़ार तीन सौ का यहाँ पे अगर आप देखोगे, एक तो नया वीक स्टार्ट हो रहा है, ऊपर से यहाँ पे कुछ ही दिन है अब ये मार्च मंथ के, मार्च मंथ के इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मार्च मंथ की क्लोजिंग देखनी है हमको, मंथली क्लोजिंग वो bitcoin कहाँ देता है। और अगर मैं मंथली कैंडल के ऊपर चलूँ तो यहाँ पे मंथली कैंडल में क्या कुछ हो रहा है bitcoin की, तो ये हम आ गए मंथली कैंडल के ऊपर। अगर आप देखो तीन मंथ, जनवरी की कैंडल ग्रीन में है ना, उसके बाद फरवरी की कैंडल बीच में अटक के रह गई थोड़ी सी, और थर्ड मंथ की जो आप कैंडल देखेंगे वो फिर से ग्रीन में चल रही है। और अगर ये ग्रीन में क्लोज हुई, अच्छी खासी ग्रीन में क्लोज हुई, तो डेफिनेटली हम जो तीस बत्तीस का लेवल, अगर मान लो वन परसेंट चांसेस हैं कि मार्च मंथ में अगर तीस बत्तीस हिट नहीं करता है, तीस थर्टी थाउजेंड डॉलर नहीं हिट कर पाता है, तो डेफिनेटली अप्रैल मंथ के अंदर वो चीज़ हमको देखने को मिल सकती है। तो एक तो मंथली क्लोजिंग का टाइम नज़दीक आ रहा है और एक कुछ ही घंटों में यहाँ पे वीकली क्लोजिंग का टाइम है। तो ये सारी क्लोजिंग देखना बहुत ज़रूरी है bitcoin के लिए। ऑलरेडी मार्केट में लेवल टिके हुए हैं, वीकेंड्स पे ज़्यादा कुछ होता नहीं है और बहुत सारे कॉइन्स में अच्छा खासा डिप हमको देखने को मिल रहा है। तो डिप का मौका भी मिस नहीं होना चाहिए। अगर आप कोई कॉइन खरीदने की सोच रहे हैं तो डिप के मौके में ही खरीदें, मतलब जब वो डिप में मिल रहा है तभी आप खरीदें, तभी आपको अच्छा बेनिफिट होगा। ठीक है, तो जो भी कर रहे हैं अपनी रिसर्च के साथ कीजिएगा। और ये करंट हाल है आज bitcoin के। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे इंडिया को लेके। India to have 150 million crypto users by the end of 2023। अगर आप देखो यहाँ पे जो है इंडिया के जो है 150 मिलियन crypto यूजर्स का एक नंबर निकल के आ रहा है और India's crypto adoption rate could surpass the that of the US and UK by the year's end. एक तरह से ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो सकती हैं किसको लेके, एडॉप्शन को लेके। और India's could flock to crypto in the near future. एक सर्वे यहाँ पे बता रहा है कि the survey estimated that 11% of India population, 11% India की टोटल पॉपुलेशन में से 11% will have dive into the cryptocurrency sector by the end of 2023। मतलब इस 2023 के एंड तक इंडिया की 11% पॉपुलेशन जो है वो क्या कर लेगी, क्रिप्टो में आ जाएगी, ये कहना है यहाँ पे इस सर्वे का। And the country crypto adoption rate is expected to surpass that of the United State and United Kingdom, Japan, Russia. तो मतलब ये सारी चीज़ें क्रॉस कर लेंगी किसको, United State, UK, Japan and Russia को। और यहाँ पे जो अगर आप देखो आ, और ये जो most Indian who deal with digital asset are well educated and age between 18 to 14 years. जो ये जितने भी cryptocurrency में आ, आएंगे या हैं उनकी एज भी यहाँ पे मेंशन की गई है 18 टू 40 ईयर्स, है ना। Well educated and previous study shows that youngster are most likely to interact with the industry in the other countries. तो एक ये तो चीज़ क्लियर है कि यंगस्टर्स हैं cryptocurrency के अंदर, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। और 11% पॉपुलेशन, इंडिया की पॉपुलेशन का अगर 11% आ रहा है तो एक बहुत बड़ी बात है, है ना। अब ये चीज़ पॉसिबल होगी या नहीं होगी, और ये चीज़ पॉसिबल तभी हो सकती है जब इंडियन गवर्नमेंट क्रिप्टो को लेके कुछ करे या कुछ एडॉप्शन हमको देखने को मिलेगा क्रिप्टो का, है ना। तो ये देखना बहुत ज़रूरी है कि इंडिया में क्रिप्टो का फ्यूचर रहता क्या है, सबसे पहली चीज़।
सर्वे हमने पहले भी देखे हैं बहुत सारे, ठीक है। तो ये सर्वे भी यही बता रहा है कि जो क्रिप्टो 11% पॉपुलेशन है क्रिप्टो में आ जाएगी। तो तैयार रहिएगा कल के लिए। कल नया वीक तो स्टार्ट हो रहा है, लेकिन पॉलीगॉन मैटिक के लिए बहुत बड़ा दिन है। 27 मार्च जो पॉलीगॉन का जेड के ई वी एम है उसका यहाँ पे बेसब्री से इंतज़ार हो रहा है और इसी की आड़ में वेल्स ने पिछले एक महीने से भर भर के मैटिक खरीदे हैं। अब ये देखना ज़रूरी है कि इस, इस अपडेट के ऊपर कल जो है पॉलीगॉन में हमको क्या देखने को मिलता है, ठीक है। तो कल कहीं ना कहीं बड़ा दिन है पॉलीगॉन मैटिक के लिए। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे shiba inu के बारे में। shiba inu की मंथली और वीकली, मंथली और क्वार्टरली जो बर्निंग है उसको लेके हम यहाँ पे जो है थोड़ा सा बात कर रहे हैं और बात करना ज़रूरी है। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो मंथली बर्न करते हैं, कुछ क्वार्टरली बर्न करते हैं। तो shiba inu के साथ भी ठीक ऐसा हो सकता है और शायतोशी कुसामा से हम भी चाहते हैं कि वो कुछ यहाँ पे करें बर्निंग को लेके, ठीक है। लेकिन आपका Support भी ज़रूरी है। तो फिर से Twitter पे फॉलो कीजिए, टेलीग्राम पे ज्वाइन कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा रीट्वीट कीजिए और कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ठीक है। जब तक यहाँ पे shiba inu की मंथली या क्वार्टरली बर्न स्टार्ट नहीं होते तब तक हम कोशिश करते रहेंगे, ठीक है। और ज़रूरी है ये ट्रिलियंस वाली जो सप्लाई है shiba inu की, ये तभी कम होगी जब यहाँ पे कोई ऐसा स्टेप उठाया जाएगा, है ना। और अगर जहाँ तक हम देखें इस मंथली और क्वार्टरली बर्न को, इसको समझना ज़रूरी है। अगर ये बर्न स्टार्ट होते हैं, चाहे मंथली हो या क्वार्टरली हो, इससे बेनिफिट मिलने वाला है shiba inu को। प्राइस पे भी असर देखने को मिलेगा और shiba inu में और भी ज़्यादा लोग आते हुए दिखेंगे और भी ज़्यादा कम्युनिटी बढ़ती हुई दिखेगी shiba inu की। क्योंकि जब ऐसा सिस्टम चालू होगा, ऐसा सिस्टम स्टार्ट होगा बर्निंग का, तो डेफिनेटली shiba inu को लेके और ज़्यादा एक्सपोजर shiba inu को मिलेगा। ऑलरेडी ज़रूरत है नहीं shiba inu को, है ना। ऑलरेडी बहुत सारे लोग जानते हैं, बहुत सारे लोगों के पास shiba inu है, लेकिन फिर भी ये एक प्लस पॉइंट रहेगा कि shiba inu की सप्लाई को लेके भी यहाँ पे बहुत कुछ हो रहा है। ऐसे में एक पूरी पॉसिबिलिटीज़ है कि यहाँ पे और बड़ी कम्युनिटी हो सकती है shiba inu की। तो ज़रूरी है shiba inu की ये जो इतनी भारी भरकम सप्लाई है उसको कम किया जाए। ये जो ट्रिलियंस वाली है इसको ट्रिलियंस वाली ही बर्निंग चाहिए, चाहे वो क्वार्टरली बर्न करें या मंथली बर्न करें। एक अच्छी खासी बर्निंग होनी चाहिए जिससे सप्लाई थोड़ा जल्दी जल्दी जो है बर्न हो। मैं ये नहीं कह रहा बड़ी बड़ी क्वांटिटीज बर्न हो, नहीं, लेकिन जो इतनी लो लेवल हो रही है वो भी नहीं होनी चाहिए। एक मीडियम बर्निंग होनी चाहिए जो shiba inu को एक सही टाइम पे सप्लाई कम कर दे, है ना। कुछ ऐसा सिलसिला स्टार्ट होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे bitgert की। bitgert की दो डेट आपको नोट करनी है, ठीक है।
फर्स्ट डेट है यहाँ पे फर्स्ट अप्रैल की, यानी अप्रैल की स्टार्टिंग में यहाँ पे जो है थर्ड बर्न होने वाला है। Get ready for the third monthly burn happening on April first twenty twenty three. दो हज़ार तेईस को, एक अप्रैल 2023 को पहली बर्निंग पे बहुत अच्छा प्राइस इंक्रीज हुआ था, दूसरी बर्निंग पे कुछ नहीं हुआ, तीसरी पे क्या होगा ये टाइम बताएगा, लेकिन हाँ थर्ड बर्निंग होने वाली है एक अप्रैल को। और नेक्स्ट यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च, जी हाँ last month of March month, last day of March month, तो इकतीस मार्च को भी यहाँ पे अगर आप देखो कुछ इंडिकेशन मिल रहा है, कुछ बड़ी अनाउंसमेंट हो सकती है, कुछ भी अनाउंस हो सकता है, ठीक है। तो bitgert ने ये भी एक इंडिकेशन दिया है, एक अप्रैल को बर्निंग है और इकतीस मार्च को क्या सरप्राइज bitgert यहाँ पे देता है ये देखना बहुत ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। किसी भी क्रिप्टो में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।